शिवपूरी दिनारा पुलिस ने अंधे कतल का परदा फास किया है। कजुवा प्रजापती उम्र 55 साल निवासी ग्रामदांगी पुरा थाना अमोला ने उपर सिथ होकर रिपोर्ट की थी। मेरा लड़का महिश प्रजापती उम्र 28 साल अपनी बहु गीता के साथ ग्राम कुरोल में खेती की देखपल करने गए थे। करेरा जीडी शर्मा के द्वारा गुम एंसान जाचेतु दिनारा थाना प्रभारी संतोज भारगों को निर्देशित कर टीम गठित की गई थी। गुम शुदा की पतनी गीता प्रजापती एवं संदेही अंकित गवर से हिकमत अमली से पुछताच की गई। तो दोनों के द्वारा एक दूसरे से करीबन आट नो माहा से प्रेम प्रसंग होने की बात स्विकार की। गीता द्वारा अपने प्रेमी अंकित गवर के साथ मिलकर ग्राम। कुरोल में अपने घर में पती महेश प्रजापती का गला दबा कर हत्या कर उसकी लाश म्रतक की मोटर साइकल से ग्राम दांगीपुरा रामपुरा के जंगल में नरिया के किनारे लाश को फैक दिया। शुपुरी से यूसुफ खान की रिपोर्ट सर जो आपने कलारू भी पकले हैं उनका कूरा क्या मामला है। देविलाल प्रजापती अपनी बहु गीतावाई को लेके ठाने पर आयते तो उनका ललका महिस प्रजापती 27 से तापता है। जिस पर हमने देविलाली की रिपोर्ट पर गुंसुद्धी कायं कर ली दी और गुंसुद्धी पर से ने जाच की। जाच में सुबसे ही मुझे गीतावाई पसंदे था कि इसके दोरा कोई करत्य किया गया है। फिर मैंने लगातार मुप्दुरी लगा है और पोलिडेल में भी यह लोगों का एक जो अंकित लड़का है अंकित गौर्ण। उस पर इसकी लगातार मात होती रहती रहती है। मैंने पता भी किन मुझे लगातार मुप्दुरी लगों को बनाते रहें। लेकिन फिर में अपनी हिमा का भी से लगों कुष्टाच की। तो फिर इसमें गीतावाई टूड़ें। जिसको इसने बताया कि हमने गरादवा के में इस पर इसकी रहती है। और मैंने और अंकित ने लगा कि उसकी डेड़ गोडी दामी परागी जंगल में फ्हेंगी। जिस पर हमने तदकाल दोनों को ले जाकर रहें किनिसान दही पर गोडी को बनावत किया। गोडी में कंकाल में रहा है। इसका हम बेरे कराएंगे। और तदकाल पीज़ों को कायम पर दोनों को जबतार कर दिया। आज हम उनको प्र प्रोटेस करें। थैंकिय। थैंकिय। हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल SW24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना मुलें।